हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल exam warriors में। जैसे कि आप लोगों को मालूम ही होगा कि हमारे टीम के द्वारा Bpsc के लिए बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन जो कि कब एग्ज़ाम होने वाले हैं, आठ मई को एग्ज़ाम होने वाले हैं। इस एग्ज़ाम को देखते हुए, प्री एग्ज़ाम को देखते हुए हमारे यूट्यूब चैनल टीम के द्वारा एक प्रैक्टिस सेट आयोजन किया जा रहा है, जिसके माध्यम से आप लोगों को संपूर्ण विश्लेषण के साथ आप लोगों को डेढ़ सौ प्रश्नों का संग्रह आप लोग के साथ कराया जा रहा है, जिसमें बारी बारी से आप लोग को कितने टोटल पंद्रह सेट कराए जाएंगे। इस आपका आपके लिए कौन सा टेस्ट होगा, आपके लिए ये तीसरा सेट है। अगर आप चाहें तो इसका पीडीएफ भी आप लोग तक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अगर हमारे हमारे आप exam warriors YouTube channel या जो है आप हमारे व्हाट्सअप व्हाट्सअप ग्रुप हो या टेलीग्राम ग्रुप से है जुड़े और वहाँ पे आप मैसेज कर दें, ताकि जो है आपको पीडीएफ की ज़रूरत होगी तो पीडीएफ भी आपको तक पहुँचा दिया जाएगा। इसके बाद आप बनाएं उसको जो है अपने मार्क्स को जांचें कि हाँ हमें कहाँ तक पहुँच पा रहे हैं। एक अच्छा मार्क्स जो है आप ला पा रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है कि आपकी तैयारी अच्छी है। उसी तैयारी को और बेहतरीन करने के लिए हम लोगों ने ये टेस्ट सीरीज़ की शुरुआत किया है, जिसके माध्यम से इसको क्या कर सके और ज़्यादा से ज़्यादा जो है डिस्कस कर सके, हर एक प्रश्नों को विस्तार से हम जानने का मौका दे सकें। साथ साथ एक और चीज़ है कि हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से बिहार दरोगा के लिए, बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा जो कि कब है, चौबीस अप्रैल को है। इसके लिए एक mega test series free of cost कराया जा रहा है। एक टेस्ट सीरीज कराया जा रहा है जो पूरी तरह से क्या है, फ्री है, उसमें कोई भी किसी भी प्रकार के चार्ज नहीं है। आपका उसमें पीडीएफ के माध्यम से प्रश्न पत्र आपको जारी किया जाता है टेलीग्राम ग्रुप पे, व्हाट्सएप ग्रुप पे, और वहाँ पे बच्चे बहुत सारे अलग अलग ज़िलों के बच्चे जो है उसमें शामिल होते हैं और वो टेस्ट देते हैं, हमारे तक मार्क्स भेजते हैं। उनका मैंने क्या करता हूँ, रैंक भी जारी करता हूँ ताकि उनको भी अपनी पोजीशन का पता चल सके। तो अगर आप भी बिहार दरोगा मेंस चौबीस अप्रैल में शामिल हो रहे हैं तो आप ज़रूर इस टेस्ट सीरीज को बनाएं। तो आइए हम देखेंगे आज के प्रश्नों को, थोड़ा सा हम जूम कर देते हैं ताकि आप लोगों को देखने में और आसानी हो। पहला प्रश्न है, अगर उनमें या विद्रोहियों में एक भी योग्य नेता निकला होता तो हम सदा के लिए हार जाते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संबंध में उपयुक्त टिप्पणी कौन सी है? अठारह सौ सत्तावन की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन जो है भारत के आज़ादी के लिए एक बहुत ही संपूर्ण, बहुत ही बड़ा जो है एक विद्रोह था। लेकिन ये विद्रोह क्या हुआ कि अलग-अलग स्थानों में अलग-अलग समय में जो हुआ, इसके कारण क्या कर दिया गया, अंग्रेजों के द्वारा दबा दिया गया। मान लीजिए कभी बंगाल में हुआ तो बिहार में अभी नहीं हुआ है, बिहार में जब जब तक बंगाल में दबा दिया गया तो बिहार में शुरू हुआ, बिहार में दबा दिया गया फिर दूसरे क्षेत्र में आपको फिर से उग्र हुआ। तो एक बार जो है पूरे जो है आपको राष्ट्रीय स्तर का कोई नेता नहीं मिल पाया, जिसके कारण क्या हुआ, अलग-अलग क्षेत्रों में कुछ ही हिस्सों में यह क्या रह गया, सीमित होकर के रह गया, जिसके कारण अंग्रेजों ने यह अपना अपना जो है क्या किया, अपना पैर यहाँ जमाना शुरू कर दिया। तो उसी के कारण बोला जा रहा है कि अंग्रेज के द्वारा बोला गया है कि अगर उनमें यानी कि जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह जो कर रहे थे उनमें से अगर कोई भी एक भी बोल रहा है कि एक भी योग्य नेता, यानी कि उनके मन में क्या है, उनका कहना है कि उस समय अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के समय वैसे भारत में कोई भी एक योग्य, एक भी योग्य नेता नहीं था भारत में जो कि क्या कर सके, अपने लोगों को संचालित कर सके, दिशा निर्देश कर सके और अंग्रेजों के साथ जो है युद्ध लड़ सके। तो एक भी योग्य नेता निकला होता तो हम क्या हो जाते हैं, अंग्रेज कह रहे हैं कि हम हार जाते हैं। ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह संबंधित है, किसकी कथन था, तो आपको एक कथन था जॉन लॉरेंस का, ठीक, किसका था, जॉन लॉरेंस का यह कथन था। ठीक है, आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो शुरू होती है कब होती है, दस मई को शुरू होती है। कहाँ से शुरू होती है, आपको मेरठ से शुरू होती है। ठीक है, अठारह सौ छप्पन में आउट्रम रिपोर्ट के आधार पर किस राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लिया गया? एक आउट्रम, ठीक, आउट्रम रिपोर्ट के आधार पर किसको अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लिया गया, तो ये था आपको अवध को। ठीक है, अवध आउट्रम रिपोर्ट यानी कि कहा जाता है क्या, कुशासन के आधार पर। ठीक है, पढ़े होंगे आप लोग कि कुशासन के आधार पर किस राज्य को अंग्रेजों ने मिला लिया था, तो आपको अवध को कुशासन के आधार पर अंग्रेजों ने क्या कर लिया, अपने अंदर जो है उसको मिला लिया था। कब, ये डेट भी पूछा जाता है अठारह सौ छप्पन में। ठीक है, एक और पूछा जाता है यहाँ से कि अवध को मिला लिया गया तो अवध का अंतिम नवाब कौन था, तो अवध का अंतिम नवाब था वाजिद अली शाह। कौन था, वाजिद अली शाह था, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। सात वर्ष से कम उम्र के बच्चों को किस कारखाना अधिनियम में काम करने से प्रतिबंध किया गया था? कौन सा कारखाना अधिनियम था जो कि इसमें क्या कहा गया कि आप सात वर्ष से कम, सात वर्ष से कम के बच्चे को क्या कर सकते हैं, कारखाना में आप काम नहीं करवा सकते, किसी भी फैक्ट्री में काम नहीं करवा सकते। तो ये आपको अधिनियम था अठारह सौ इक्यासी का कारखाना अधिनियम। कब? अठारह सौ इक्यासी का कारखाना अधिनियम था। इसी में कहा गया, ठीक है, इससे संबंधित गवर्नर जनरल पूछ लिया जाता है। ठीक है, अठारह सौ इक्यासी में कौन था, तो अठारह सौ इक्यासी में आता आपका था लॉर्ड रिपन, जो कि लॉर्ड रिपन का कार्यकाल की बात करें तो कब से कब तक था, अठारह सौ अस्सी से अठारह सौ चौरासी में। इसी के समय में अठारह सौ बिरासी में एक और घटना हुआ था। कौन सा घटना आप लोगों को याद होगा, आपको वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पे जो है क्या किया था, प्रतिबंध हटा लिया गया था। किसके द्वारा, लॉर्ड रिपन के द्वारा। आया था कब, अठारह सौ अठहत्तर में लिटन ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को लाया था और बिरासी में लॉर्ड रिपन ने उसे वापस पुनः हटा दिया।
भारत में न्यायिक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? भारत में न्यायिक सेना सेवा का जनक वारेन हेस्टिंग को कहा जाता है। वारेन हेस्टिंग को न्यायिक सेवा का जनक कहा जाता है। उन्हें क्या किया? प्रत्येक जिलों में सर्वप्रथम एक एक दीवानी तथा एक फौजदारी न्यायालय की स्थापना की। न्याय दिलाने के लिए क्या किया? प्रत्येक जिलों में एक न्यायिक तथा एक फौजदारी क्या किया? न्यायालय की स्थापना किया। ठीक है, और यहाँ पे हम न्यायालय की बात करते हैं तो न्यायालय से भी एक प्रश्न आता है कि आपको भारत में सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सत्रह सौ चौहत्तर में आपको एक सुप्रीम कोर्ट का स्थापना किया गया था, वो भी कहाँ? कलकत्ता में। ठीक है, कहाँ पे? कलकत्ता में। पूछा जाता है कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब किया गया, तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सत्रह सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना किया गया। निम्नलिखित में से किसने पटना सिटी में पीर अली के नेतृत्व में हुए विद्रोह को दबा दिया था? पटना से पूछा जाता है डायरेक्ट, पटना सिटी से जो है या पटना से जो है इसके नेतृत्व किसके द्वारा किया जा रहा था? तो पीर अली के के नेतृत्व में यह आंदोलन किया जा रहा था, जो कि किस किसने विद्रोह को समाप्त कर दिया गया, दमा दबा दिया गया था। तो एक कमिश्नर एक था अंग्रेजों का जिसका नाम था टेलर। टेलर ने ही कब जो है इसकी हम अगर ईस्वी की बात करें तो आपको डेट जो है आपको तीन जुलाई कब अठारह सौ सत्तावन को, तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को एक ही घटना है जिसमें पीर अली द्वारा नेतृत्व किए जा विद्रोह को कमिश्नर टेलर के द्वारा उसको क्या किया जाता है, आपके अपने सैनिकों के माध्यम से उसको दबा दिया जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अड़तीसवां अधिवेशन जो गया में हुआ, उस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया? ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है कि आप बिहार से अगर Bpsc की तैयारी कर रहे हैं तो आप बिहार से जो है रिलेटेड प्रश्न को भी देखना पड़ता है। और ये बिहार में कांग्रेस की हम बात करें तो बिहार में तीन जो अधिवेशन कांग्रेस का हुए, कब? बारह उन्नीस सौ बाईस और एक उन्नीस सौ चालीस में। ठीक है, बारह बाईस और एक उन्नीस सौ चालीस में। आज की बिहार का बात नहीं किया जा रहा है, जो आज़ादी से पहले के बिहार की बात किया जा रहा है। उन्नीस सौ बारह में कहाँ किया जाता है? आपको बांकीपुर पटना में किया जाता है। ठीक है, उन्नीस सौ बाईस में कहाँ किया जाता है? आपको गया में किया जाता है। उन्नीस सौ चालीस में कहाँ किया जाता है? रामगढ़ में किया जाता है। रामगढ़ जो कि वर्तमान में कहाँ है? आपको झारखंड, बिहार बंटवारा होने के बाद कहाँ चला गया? झारखंड में चला गया। ठीक है, तो अड़तीसवां जो हुआ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो आपको पूछा जा रहा है गया वाला पूछा जा रहा है, तो गया वाला की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया था? उन्नीस सौ बाईस में इसकी अध्यक्षता देशबंधु चितरंजन दास करते हैं। कौन? देशबंधु चितरंजन दास जो है, जो कि गया के उन्नीस सौ बाईस के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं।
बिहार के किस बिहार के निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में 30 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को कंपनी सरकार द्वारा सैनिक शासन लागू नहीं किया गया था? तो ये आपको कई ऐसे जिले थे, ठीक है, बिहार का कोई एक नहीं, कई ऐसे जिले थे जहाँ पे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बढ़ते हुए प्रसार के कारण कंपनी शासन ने मुख्य रूप से बात करें तो आपको सारण जो छपरा वाला क्षेत्र था, आपको तिरहुत जो चंपारण वाला क्षेत्र था, जैसे तिरहुत में जो है अभी इसमें कई जो है डिस्ट्रिक्ट आ जाते हैं, चंपारण था, पटना था, ठीक है, ऑप्शन के अनुसार आपको यहाँ पे सभी हो जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर पाँच इसका सही है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ? लखनऊ में किया गया था। कहाँ पे किया गया था? लखनऊ में किया गया था, ये सही है। अखिल भारतीय किसान सभा का अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती तथा महासचिव एन जी रंगा को बनाया गया। एन जी रंगा आप पढ़े होंगे और आपको ये भी सहजानंद सरस्वती भी बहुत ही पॉपुलर नाम है। उन्नीस सौ छत्तीस में कांग्रेस का जो ए, आपको अखिल भारतीय किसान सभा का सम्मेलन हुआ था, उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया? सहजानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। अगला ऑप्शन है, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सम्मेलन जवाहरलाल नेहरू ने भाग लिया था। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सम्मेलन कब हुआ? उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ, जिसकी अध्यक्षता सहजानंद सरस्वती ने किया। उसमें कौन सा एक नेता ने भाग लिया था? जवाहरलाल नेहरू ने भाग लिया था, इसलिए इनका नाम चर्चित हो चर्चित हो गया है। ठीक है, इसमें ऑप्शन नंबर एक, दो और तीन सभी सही हैं। एक, दो और तीन इसमें सभी सही है। क्रांतिकारी आंदोलन के अंतर्गत काकोरी षड्यंत्र कब हुई थी? ठीक है, ये बहुत ही फेमस है काकोरी षड्यंत्र कांड, जो कि कहाँ पे हुआ था? काकोरी कहाँ स्थित है? आपको वर्तमान उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो इसमें जो है घटना क्या था कि रेलवे के लखनऊ, ठीक है, रेलवे जो है के लखनऊ से सहारनपुर के सहारनपुर, ठीक है, तो क्या था रेलवे आपको उत्तर प्रदेश लखनऊ सहारनपुर संभाग के काकोरी, जो कि लखनऊ के नाम से जाना जाता है, नामक स्थान से कब? 9 अगस्त 1925, ठीक है, कब? इसका डेट की बात करेंगे तो एग्जैक्ट 9 अगस्त 1925 की बात होता है। ट्रेन का नाम भी पूछ लिया जाता है, कौन सा ट्रेन था? तो eight down Saharanpur Lucknow passenger train. डकैती डालकर सरकारी खजाने को क्या कर लिया गया था? भारतीय क्रांतियों क्रांतिकारी के द्वारा इसको लूट लिया गया था। इस केस में उनतीस लोग गिरफ्तार किए गए। इस लोग में काकोरी कांड में कब जो है वो पच्चीस में हुआ, जो कि उनतीस लोगों को गिरफ्तार किया गया और इनमें से कई सारे लोगों पर जो है गिरफ्तार करके क्या करा केस चलाया गया। इसमें मुख्य रूप से नाम सबसे आता है जिनका नाम है राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, अशफाक उल्ला खां, रोशन सिंह, चंद्रशेखर आजाद, ये सभी आपको क्रांतिकारी इसमें शामिल थे। तो आपको क्या हो जाएगा नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस, जो कि ऑप्शन में आपका नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर पाँच हो जाएगा।
9 अगस्त 1942 को निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में पटना में जुलूस आयोजित किया गया? 9 अगस्त 1942, ये डेट याद होगा, ठीक है, क्योंकि ये डेट ऐसा डेट है जो कि कोई भी व्यक्ति, जो कोई भी विद्यार्थी जो परीक्षा की तैयारी कर रहा होगा और इस डेट से क्या होगा, वो परिचित नहीं होगा, ऐसा नहीं हो सकता है। तो 9 अगस्त 1942 को जब भारत छोड़ो आंदोलन क्विट क्विट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत होता है महात्मा गांधी के द्वारा, तो इसमें जो है अंग्रेज सब घबरा जाते हैं, क्योंकि इसमें जो है पूरे राष्ट्रीय स्तर पर जितने भी कांग्रेस के बड़े बड़े नेता थे इसमें सभी शामिल होते हैं और इसमें जो है जन भागीदारी भी रहता है। मिस जनता जो छोटे लेवल पर थी, जो गांव में रहती थी, उन सभी की भागीदारी इसमें सपोर्ट थी। इस कारण से जो है अंग्रेज घबरा जाते हैं। अब इसी रात में एक ऑपरेशन जारी करते हैं जिसका नाम था ऑपरेशन जीरो आवर। इसी ऑपरेशन जीरो आवर के तहत जो है क्या करते हैं, कांग्रेस के सभी जितने भी बड़ी बड़ी नेताएं थे उन सभी नेताओं को क्या कर लिया जाता है, गिरफ्तार कर लिया जाता है और उनको जेल में बंद कर दिया जाता है। ठीक है, तो नेतृत्व पटना में पूछा जा रहा है कि नेतृत्व किसने किया था, तो भगवती देवी के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? भगवती देवी के द्वारा किया गया था। जो कि भगवती देवी की बात करें तो भगवती देवी कौन थी, तो राजेंद्र प्रसाद की बहन थी। ठीक है, कौन थी? भगवती देवी राजेंद्र प्रसाद की बहन थी। खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा संचालित लाल कुर्ती आंदोलन किस राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान चलाया गया था? यानी लाल कुर्ती आंदोलन किस आंदोलन के दौरान चलाया गया था जो कि काफ़ी जाकर क्या हुआ, बहुत ही प्रचलित हो गया। तो ये था आपको सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ? 1930 में हुआ। ठीक है, रौलेट एक्ट कब हुआ था? रौलेट एक्ट 1919 में हुआ। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ। असहयोग आंदोलन कब होता है? 1920 में जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद होता है। आगे देखेंगे, प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930-31 ईस्वी में हिंदू महासभा की ओर से किसने भाग लिया था? मैंने एक आप जो है, अगर हमारे वीडियो को आप लोग देख रहे हैं तो मैं आप लोग एक और सूचना दे देता हूं कि एक गोलमेज सम्मेलन, जो तीन गोलमेज सम्मेलन हुए अलग अलग, तीस, इकतीस, बत्तीस, प्रथम, द्वितीय, तृतीय गोलमेज सम्मेलन। इस गोलमेज सम्मेलन पे हमारे जो है एक छोटा सा वीडियो 10-12 मिनट का वीडियो जो है हमारे चैनल पर बना करके डाला हुआ है। जितने भी उसमें महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है, वो सभी उसमें प्रश्नों को शामिल किया गया है। तो अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप उस वीडियो को देख लें, ताकि आपको गोलमेज सम्मेलन से किसी भी प्रकार के प्रश्न आपको छूटने की संभावना नहीं रहेगी। तो इसमें प्रथम गोलमेज सम्मेलन में हिंदू महासभा की इसमें बात करें तो इसमें क्या था, प्रथम गोलमेज सम्मेलन में टोटल 89 यानी कि नवासी लोगों ने प्रतिनिधित्व किया था। यानी अलग अलग समुदाय के अलग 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 समुदाय के लिए, अलग अलग धर्म के लिए, अलग अलग जो है लोगों ने इसमें क्या किया, प्रतिनिधित्व किया। तो उसी में पूछा जा रहा है कि हिंदू महासभा की ओर से किसने प्रतिनिधित्व किया था। तो ये आपको 12 नवंबर, सबसे पहले तो जो है कब हुआ, 12 नवंबर 1930 को प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जो कि 19 जनवरी 1931 तक यह गोलमेज सम्मेलन चला। कब से? 1930 से 1931 तक गोलमेज सम्मेलन चला। अब ये गोलमेज सम्मेलन हुआ कहाँ था? तो ये गोलमेज सम्मेलन हुआ था आपको लंदन में हुआ था। ठीक है, ये इसमें और पूछा जाता है कि इस समय जो है गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था ये किसके प्रयासों से हुआ था? तो 1931 में जो गवर्नर जनरल भारत में था, जिसका कार्यकाल 26 से 31 की बात करते हैं, तो 1926 से 31 तक कौन था? लॉर्ड इरविन था। उसी के प्रयासों से इसका आपको सम्मेलन का आयोजन किया गया था। ठीक है, इस यहाँ पे जो है एक और चीज़ को देखेंगे, इस सम्मेलन का ब्रिटिश सम्राट जो है उसमें ब्रिटिश सम्राट कौन था? तो जॉर्ज पंचम तथा उसकी प्रधानमंत्री था रैमजे मैकडोनाल्ड। ये दोनों जो है प्रश्न पूछा जाता है कि आपको प्रथम गोलमेज सम्मेलन के समय वहाँ ब्रिटिश सम्राट कौन था? तो जॉर्ज पंचम था, और वहाँ के प्रधानमंत्री कौन था? तो रैमजे मैकडोनाल्ड। ठीक है, रैमजे मैकडोनाल्ड, जो कि आप 1932 में भी इसका नाम सुने होंगे। इसमें कुल 89 प्रतिनिधियों ने भाग लिया, ये भी मैंने बात कर लिया। इसमें बात करेंगे तो इसमें बी एस मुंजे एवं doctor M R Jaishankar Hindu Mahasabha की ओर से भाग लिए थे। कौन? मुंजे और आपको एम जयशंकर, यानी कि ए नंबर और बी नंबर दोनों जो है आपको जो व्यक्ति हैं वो किस लिए हिंदू महासभा की ओर से प्रतिनिधित्व किए थे। टोटल प्रतिनिधि कितना थे? 89 थे। निम्नलिखित में से किस लेखन अरविंद घोष द्वारा नहीं किया गया है? कौन सा इसमें से लेख है जो कि अरविंद घोष के द्वारा नहीं लिखा गया है? तो ठीक है, द लाइफ डिवाइन, ठीक है, लाइफ डिवाइन के जो है लेखक कौन है? अरविंद घोष, सही है। वंदे मातरम अरविंद घोष के द्वारा किया गया है। The ideal of the human unity, ये भी आपको अरविंद घोष की है। एस एच ऑन द गीता, ये भी आपको किसका है? अरविंद घोष का है। तो जितने भी आपको लेख लिखे गए हैं ये सभी चारों क्या है? अरविंद घोष के द्वारा लिखा गया है। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस गवर्नर जनरल के समय में पारित किया गया? विधवा विवाह विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस गवर्नर जनरल के समय में किया गया? तो आपको लॉर्ड कैनिंग की बात करते हैं तो लॉर्ड कैनिंग के समय में अठारह सौ ठीक है छप्पन से इसका कार्यकाल कब था? अठारह सौ छप्पन से बासठ तक आपको लॉर्ड कैनिंग का कार्यकाल रहता है। इसी के समय में आपको इस अधिनियम को पारित किया जाता है। कब? अठारह सौ छप्पन में। पूछा जाता है इसका डेट अठारह सौ छप्पन में। कार्यकाल किसका हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग का, जो कि इसका छप्पन से बासठ तक कार्यकाल था। लॉर्ड डलहौजी का जो है अठारह सौ अड़तालीस से छप्पन तक इसका कार्यकाल रहता है। अब इसी के समय में कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं होती है, जैसे हड़प नीति का जो है प्रतिपादक था डलहौजी। भारत में रेलवे की शुरुआत किया कौन? डलहौजी के समय हुआ। डाक टिकट की शुरुआत जो है आपको किसके समय में हुआ? लॉर्ड डलहौजी के समय में हुआ। लॉर्ड रिपन को क्या कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को जो है स्थानीय स्वशासन का जनक, स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को। लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में भी कई सारे काम हुए। 1930 में क्या हुआ? ठगी प्रथा का समाप्त किया गया। और स्लीमैन, कर्नल स्लीमैन की सहायता से लॉर्ड बिलिंग ने क्या किया, आपको राजा राममोहन की मदद से आपको सती ये सत, सती प्रथा को जो है ये समाप्त किया और ठगी प्रथा को भी समाप्त किया। निम्न से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो सेवा सदन, सेवा सदन जो है आपको सेवा सदन की हम बात करते हैं तो इसकी स्थापना कब किया जाता है? अठारह सौ पचासी ईस्वी में किया जाता है, बम्बई में किया जाता है, बहराम जी मालवीय के द्वारा किया जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर जो है आपको ये क्या है, गलत है। ठीक है, वेद समाज श्री धरलू नायडू, श्री धरालू नायडू के द्वारा किया जाता है। धर्म सभा की स्थापना आपको राधाकांत के देव करते हैं और देव समाज जो है शिव नारायण अग्निहोत्री के द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है क्या है, इसका गलत है। द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? द्वैत शासक का जनक जो है सर ल्यूनस कार्टियस को माना जाता है। ठीक है, जो कि ऑप्शन इसमें आपको नहीं दिया गया है। भारत के स्वतंत्रता प्राप्ति के समय ब्रिटेन में किस पार्टी की सरकार थी? बहुत ही पॉपुलर है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो भारत की स्वतंत्रता जो है कब मिलती है? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत जब स्वतंत्र होता है, दो अलग अलग राष्ट्रों के रूप में, भारत और पाकिस्तान के रूप में, तो उस समय वहाँ पे ब्रिटेन में किस पार्टी की सरकार थी? तो उस समय ब्रिटेन में जो है लेबर पार्टी की सरकार थी। ठीक है, किसकी? लेबर पार्टी की सरकार थी। और उस समय प्रधानमंत्री कौन था? तो आपको क्लीमेंट एटली वहाँ का प्रधानमंत्री था। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला मजदूर संगठन था? भारत का पहला मजदूर संगठन पूरे इंडिया की बात कर रहे हैं, नेशनल स्तर का, तो आपको मजदूर एसोसिएशन था Bombay mill hand association. Bombay mill hand association, इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना की जाती है अठारह सौ नब्बे ईस्वी में। यहाँ पे एक और है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन की स्थापना कब की जाती है? तो आपको इनकी स्थापना एम एन राय के द्वारा की जाती है उन्नीस सौ बीस ईस्वी में। यह प्रश्न आपको पूछा जाता है। निम्नलिखित घटनाओं के कालक्रम व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से उसे चुनिए। जो है इसको हम पहले सबसे पहले देखेंगे कि ये विद्रोह कब कब हुआ। ठीक है, जब ये विद्रोह को हम देख लेंगे ईस्वी के अनुसार तो क्या होगा, अपने आप जो है इसको हम आसानी से क्या कर सकते हैं, इसको सजा सकते हैं। तो मोपला विद्रोह कब हुआ? ठीक है, मोपला विद्रोह की बात करते हैं तो आपको मोपला विद्रोह 1921 में होता है। कहाँ पे? मालाबार तट, केरल में। केरल की बात करते हैं तो ये वाला जो तट होता है केरल में, मालाबार तट में जो है आपको ये होता है। तो आपको मोपला विद्रोह कब हो गया? 1921 में। जालियांवाला बाग हत्याकांड, जालियांवाला बाग हत्याकांड जो है आपको छोटा डेट के साथ चलेंगे तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। चौरा चौरी की घटना कब होती है? चौरा चौरी पाँच फरवरी, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को घटना होती है। और प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति कब हो जाती है? 1918 में। कब की? उन्नीस सौ, ठीक है, 1918 में प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति होती है, क्योंकि इसकी शुरुआत चौदह, उन्नीस सौ चौदह में की जाती है। तो हम यहाँ से देखेंगे कि कौन जो है सबसे पहले हो गया 1900, सबसे पहले क्या हो गया 1918, फिर 1919, 1921, 1922। तो ऑप्शन के अनुसार चलेंगे तो ऑप्शन के अनुसार जो है आपको हो जाएगा तीन नंबर। किस वर्ष बिहार, किस वर्ष बिहार को पृथक प्रांत के रूप में बनाने की घोषणा की गई? यहाँ दो चीज़ है, एक होता है घोषणा किया गया, एक बनाया गया। तो घोषणा कब किया गया था आपको? 28 दिसंबर, ठीक है, जो 1911 को जब दिल्ली दरबार लगा था, जहाँ पे जॉर्ज कौन, ठीक है, जॉर्ज पंचम जो है दिल्ली दरबार में आया था, उसी समय आपको बिहार को अलग प्रांत के रूप में बनाने की घोषणा की गई थी, जो कि एक अप्रैल, कब? एक अप्रैल 1912 को बिहार एक अलग प्रांत के रूप में संगठित हो गया। किस अधिनियम के अंतर्गत कंपनी के अधीन सरकारी पदों पर चयन में किसी व्यक्ति को धर्म, स्थान, जन्म स्थान, मूल रंग या आधार पर अयोग्य न ठहराए जाने का उपबंध किया गया है? ये कौन सा अधिनियम था? तो ये अधिनियम था 1833 का अधिनियम। कौन सा था? 1833 के अधिनियम के तहत आप किसी भी व्यक्ति को और उसके जाति, धर्म, मूल स्थान के आधार पर आप अयोग्य नहीं ठहरा सकते हैं कि कोई काला है, कोई गोरा है, कोई बिहार का है, कोई झारखंड का है, इस आधार पर आप उसको विभेदित नहीं कर सकते हैं। ब्रोकन विंग्स किसकी प्रमुख रचना है? ठीक है, ब्रोकन विंग किसकी प्रमुख रचना है? तो ब्रोकन विंग जो है आपको सरोजनी नायडू की प्रमुख रचना है। इसके साथ साथ सरोजनी नायडू के हैं golden threshold, world of time, song of India, broken wings, ये सभी जो है किसका? सरोजनी नायडू के द्वारा लिखी गई प्रमुख रचनाएं हैं। बिहार के किस जिले में असहयोग आंदोलन के दौरान झंडा कांड हुआ था? ठीक है, कौन सा आंदोलन के दौरान झंडा कांड हुआ था? तो ये आपको हुआ था कहाँ पे? भागलपुर में। ठीक है, डेट की बात करें तो कब हुआ था? 1922 ईस्वी में जो है हुआ था, भागलपुर में झंडा कांड हुआ था। इसमें भागलपुर में औद्योगिक प्रदर्शन के दौरान यहाँ के ठेकेदारों ने क्या किया? राष्ट्रीय झंडा का प्रयोग किया, जिस पर ब्रिटिश अधिकारियों ने आपत्ति जनाई। हालांकि इस मामले में अहिंसक तरीके से क्या किया गया, इसको सुलझा लिया गया था बातें को, आगे बहुत ज़्यादा बात नहीं बढ़ी थी। शेरशाह के भू राजस्व व्यवस्था के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? शेरशाह ने लगान व्यवस्था मुख्य रूप से रैतवाड़ी व्यवस्था थी, जिसमें किसानों के प्रत्यक्ष संपर्क संपर्क स्थापित किया जाए। ठीक है, ये जो है सही है, क्योंकि शेरशाह ने जो है जो रैतवाड़ी व्यवस्था का ही प्रयोग किया था किसानों पर टैक्स लगाने के लिए। शेरशाह ने उत्पादन के आधार पर भूमि को तीन श्रेणियों में बांटा, एक अच्छी कृषि वाला, मध्यम कृषि वाला, खराब कृषि वाला। क्योंकि जो होता है क्या कि आप हर जगह जो है देखेंगे, हर जगह जो है भूमि एक तरह की नहीं होती है, और जब भूमि एक तरह की नहीं होगी तो उसकी उर्वरक शक्ति भी एक तरह की नहीं होगी, और उर्वरक शक्ति एक तरह की नहीं होगी तो वहाँ पे उपजाऊ भी एक बराबर नहीं होंगे। और उसी में क्या कर देंगे आप सभी जो किसानों को क्या करेंगे, हर एक तरह के किसान को खेत एक ही खेत खेत में क्या करेंगे, एक फिक्स जो है क्या करेंगे, टैक्स वसूलेंगे। तो जो ज़्यादा, जो जिसका उत्पादन ज़्यादा होगा तो आसानी से दे देगा, लेकिन जिसका कम होगा वो कैसे दे पाएगा, इसलिए आपको इस कैटेगरी में इसको बांटा गया। शेरशाह ने भूमि माप के लिए सिकंदरी गज उनचालीस अंगुल या बत्तीस इंच वाला सन की डंडी का प्रयोग किया। सही बात है, आपको ये भी सही है। शेरशाह के समय भू राजस्व का उत्पादन का कितना था, वन थर्ड था, ठीक है, वन थर्ड था। तो इसके अनुसार जो है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, इसका सभी सही है, एक दो तीन चार सभी इसके सही हैं। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने नायब ए मुम मुमतकलत पद की स्थापना की? नायब मुमतकलत पद की स्थापना आपको बहराम शाह के द्वारा किया गया था। बहराम शाह का याद या, या, याद होगा शायद आप लोग, बहराम शाह किस वंश का शासक है? तो आपको गुलाम वंश का शासन है, शासक है। ठीक, किस वंश का? गुलाम वंश का शासक है। मलिक अंबर का संबंध किस दक्षिण भारतीय राज्य से था? मलिक अंबर जो है, मलिक अंबर जो दक्षिण में बात करेंगे तो ये कहाँ का था? अहमदनगर का था। भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत कबीर दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान के समकालीन थे? तो डायरेक्ट पूछा जाता है कबीर किसके समकालीन थे, तो कबीर जो है आपको किस दिल्ली सल्तनत के, तो आपको ये सिकंदर लोदी के समकालीन थे, ठीक है, ठीक है, क्योंकि कबीर की हम बात करें तो इनके जो है लगभग काल की बात करते हैं तो चौदह सौ चालीस से जो है कब तक पंद्रह सौ दस ईस्वी के बीच जो है इनका काल रहता है। और सिकंदर लोदी का भी जो है कार्यकाल की बात करें तो इनका चौदह सौ नवासी से लेकर के पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक इसका जो काल रहता है, तो इसी के बीच में जो है ये भी आते हैं। दास प्रथ अकबर अकबर द्वारा किए गए कार्यों का सही कालक्रम कौन सा है? ठीक है, तो सही कालक्रम देखेंगे तो इसमें जो है सबसे पहले जो है तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति, तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति तो आपको पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ। दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ, ये तो होगा नहीं। यहाँ से देखिए जो है दास प्रथा का अंत कब हुआ? पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में। तीर्थ यात्रा कर कब हुआ? पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, ठीक है। आगे क्या हुआ? जजिया कर, जजिया कर की समाप्ति कब कर दी जाती है? पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। और दहसाला प्रणाली की शुरुआत कब किया अकबर ने? पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में दहसाला प्रणाली की शुरुआत की। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तीन इसका सही उत्तर है। दारा शिकोह किस सूफी मत से प्रभावित था? दारा हम देखेंगे तो मुसलमान में जो है, मुसलमान मुसलमान नहीं कहेंगे बल्कि इस्लाम कहेंगे। इस्लाम में कई सारे सूफी संत अलग अलग भागों में बट गए और अलग अलग अपना जो है मत जो है अपना विचार दिया। तो इसी में जो है बहुत सारे लोग अलग अलग मानने वाले भी थे। तो इसमें था आपको वही दारा शिकोह था, वो किस संप्रदाय से जुड़ा हुआ था? तो आपको कादरी संप्रदाय से जुड़ा हुआ था।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अकाल राहत संहिता तैयार करवाई? अकाल राहत संहिता मीन्स किसी भी क्षेत्र में जब अकाल हो जाता है तो वहाँ जो है क्या होता है, सरकार को ये जनता का कर्तव्य होता है कि वो सरकार जो है क्या करे, जनता की आपकी मदद करे, उसकी जो है कम से कम आवश्यक मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करे। तो आपको किसके द्वारा किया गया था? एमबीटी के द्वारा किया गया था, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किया गया था। और मोहम्मद बिन तुगलक जो है कहा जाता है दिल्ली सल्तनत में सबसे विद्वान कौन था, तो आप था मोहम्मद बिन तुगलक नहीं। इन्होंने ही क्या किया था, दोआब क्षेत्रों में, ठीक है, दोआब क्षेत्रों में पचास प्रतिशत तक जो है कर वृद्धि भी कर दिया था। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल तीन भागों में विभाजित है? ये प्रश्न आपको जरूर पूछे जाने की संभावना है, क्योंकि अभी जो जगह है काफ़ी चर्चा में है, इसलिए प्रश्न आपको पूछे जाने की संभावना है, क्योंकि ये करंट में भी अभी चर्चा में है। तो हड़प्पा से तीन अलग अलग जो विभागों में बटा हुआ कौन है? धौलावीरा है। और धौलावीरा को अभी 2021 में कहाँ यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में भी शामिल किया गया है, इसलिए चर्चा में है। ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो आपको लूनी नदी के किनारे स्थित है। इसकी खोज किसके द्वारा किया गया है? रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा किया गया है, ठीक है, रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा। तो कोई ज़रूरी नहीं कि आपको डायरेक्ट यही पूछेगा, आपको पूछ लिया जाएगा, खोज भी पूछ लिया जा सकता है। या यूनेस्को सूची में कब शामिल किया गया, करंट से जोड़ के किस नदी किनारे, लूनी नदी के किनारे है, और धौलावीरा है कहाँ, तो आपको धौलावीरा जो है आपको गुजरात में है, जो कि हड़प्पाकालीन स्थल है। किस बौद्ध संगीति में अनुशासन को लेकर मतभेद के कारण बौद्ध संघ स्थाविर एवं महासंघिक में विभाजित हो गया था? ठीक है, तो आपको किसमें, द्वितीय में। देखिए यहाँ पे थोड़ा समझने वाली बात है, बोल रहा किस बौद्ध संगीति में अनुशासन को लेकर मतभेद के कारण बौद्ध संघ स्थाविर महा एवं महासंघिक में विभाजित हो गया। इसी कहा जाता है कि आपको आंशिक रूप से क्या कहा जाता है, पूछा जाता है कि आपको बौद्ध धर्म आंशिक रूप से किस बौद्ध संगीति में दो भागों में बट गया था, तो द्वितीय बौद्ध संगीति में। आपको पूछा जाता है फिर कि बौद्ध संगीति पूर्ण रूप से दो भागों में बट गया कब, तो आपको चतुर्थ बौद्ध संगीति में दो भागों में बट गया। निम्नलिखित में से कौन सा कथन वैदिक आर्यों के संबंध में सही नहीं है? इसमें से सही नहीं है, इसको चुनना है। तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर तीन देखेंगे तो वैदिक आर्यों का समाज परिवार परिवार आधारित था, ऐसा नहीं था। परिवार का स्वरूप मातृसत्तात्मक था, ऐसा नहीं था। क्योंकि हम देखते हैं वैदिक साहित्य जो है सिंधु घाटी सभ्यता की बात करते हैं तो सिंधु घाटी सभ्यता मातृसत्तात्मक थी, जबकि वैदिक सभ्यता जो है फिर भी क्या हो जाता है आपको पितृसत्तात्मक के रूप में हो जाता है।
वेद त्रयी या त्रयी में कौन सा वेद सम्मिलित नहीं है? तो वेद जो है टोटल कितने हैं? चार हैं, जिसमें से ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद तीनों को मिलाकर के क्या बोला जाता है? त्रयी बोला जाता है। तीन गो को मिला के त्रयी बोला जाता है। इसमें शामिल नहीं है कौन? अथर्ववेद नहीं है। निम्नलिखित में से क्या जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है? जैन धर्म के त्रिरत्न में कौन कौन जो है शामिल है? तो आपको सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण, आपको सम्यक तप इसको शामिल नहीं है। मौर्य काल में संस्था द्वारा एवं संचार का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? मौर्य काल में संस्था और संचार का संबंध किससे था? तो आपको था गुप्तचर, गुप्तचर व्यवस्था से था। ऋग्वेद में बिहार क्षेत्र के लिए निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया है? बिहार के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो इसमें जो है हम देखेंगे तो ऋग्वैदिक काल में बिहार के लिए कीकट भी प्रयोग किया गया है, ब्रात्य भी शब्द का प्रयोग किया गया है, तथा अथर्ववेद में भी देखेंगे तो अंग, मगध ये सब जो महाजनपदों का उल्लेख है। ठीक है, तो यहाँ पर कीकट भी है, ब्रात्य भी है ऋग्वेद में, तो ऑप्शन नंबर पाँच। पाल वंश के किस शासक ने उत्तरा उत्तरापथ स्वामी की उपाधि धारण की थी? ठीक है, ये उपाधि किस पाल शासक को दिया गया था? तो आपको धर्मपाल को दिया गया था। धर्मपाल में ही ने क्या किया? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया। विक्रमशिला, ठीक है, धर्मपाल ने क्या करता है? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना बिहार के आपको कहाँ पे? भागलपुर में करता है। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इसमें महाजनपद है, उसकी राजधानी को चुनना है, तो इसमें से सुमेलित नहीं है उसको देखेंगे। अंग की राजधानी कहाँ थी? चंपा थी, सही है। वजी का कहाँ थी? वैशाली। वजी का राजधानी कहाँ थी? वजी का वैशाली थी राजधानी। गंधार का तक्षशिला, कुरु का इंद्रप्रस्थ। तो ऑप्शन नंबर दो इसमें क्या है? गलत है। मेगास्थनीज द्वारा भारतीय समाज को सात वर्गों में बांटा गया। निम्नलिखित में से कौन सात वर्गों में सम्मिलित नहीं था? इनमें सात वर्गों में बांटा गया, इनमें सात वर्ग कौन कौन से थे जो कि इसमें नहीं थे? सात वर्गों की बात करते हैं तो इसमें दार्शनिक को भी रखा था, किसान को रखा था, अहीर को रखा था, कारीगर, शिल्पी, सैनिक, निरीक्षक और सभासद, ये सभी इसमें थे। क्षत्रिय ये सब जो है यहाँ पे नहीं था। जीवाश्म मुक्त स्टील का निर्माण करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है आपको स्वीडन। किस देश के सेना प्रमुख को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा भारतीय सेना के जनरल की मानद से सम्मानित किया गया है? तो हमारा जो पड़ोसी देश है जहाँ पे बहुत अच्छा रिश्ता है, आपको नेपाल के सेना प्रमुख को ये मानद रैंक दिया जाता है। कोविड नाइन्टीन के खिलाफ सौ प्रतिशत टीकाकरण करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बन गया है? पूछा जा रहा है कौन? भारतीय शहर। तो भारतीय शहर में कौन हो जाएगा? आपको भुवनेश्वर हो जाएगा। अगर राज्य पूछा जाए तो आपको राज्य कौन था? हिमाचल प्रदेश। जिला पूछा जाएगा तो जिला कौन था? आपको किन्नौर था, यह भी हिमाचल प्रदेश का था। ठीक है, शासक गांव पूछा जाएगा तो गांव कौन था? पहला गांव कौन था? बियोंग गांव, जो कि कहाँ पे है? आपको जम्मू कश्मीर में। आपको केंद्र शासित प्रदेश में पूछा जाएगा सौ प्रतिशत करने वाला तो आपको था लद्दाख। भारत का पहला जेंडर पार्क कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है केरल में किया गया है, लेकिन यहाँ केरल का नाम दिया नहीं गया है, वहाँ छोट जो स्तर है उसको कोझिकोड वहाँ जगह का नाम दिया गया है। The little book of encouragement पुस्तक के लेखक, बहुत ही फेमस पुस्तक है लिटिल बुक ऑफ इनक्रेजमेंट पुस्तक के लेखक हैं आपको दलाई लामा। आगे देखेंगे, निम्न में से किसे कर्नाटक का इकतीसवां जिला, ठीक है, कर्नाटक में टोटल अब कितने जिले हो जाएंगे? इकतीस जिले हो जाएंगे। तो इकतीसवां जिला किसको बनाया गया है? आपको विजयनगर को बनाया गया है। पाँच रुपए में भोजन उपलब्ध कराने के लिए किस राज्य सरकार ने माँ योजना की शुरुआत किया? माँ योजना की शुरुआत आपको ममता बनर्जी की पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा किया गया है। पश्चिम बंगाल की बात करें तो अभी ममता बनर्जी लगातार तीसरी बार यहाँ के मुख्यमंत्री बनी हैं। और बिहार का मुख्यमंत्री तो पता ही होगा आपको नीतीश कुमार है। यहाँ विधानसभा कितना है? दो सौ तैंतालीस है। मध्य प्रदेश में विधानसभा की बात करते हैं तो यहाँ पे दो सौ तीस और उत्तर प्रदेश में विधानसभा की संख्या कितना है? वो आपको चार सौ तीन है। संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन के द्वारा शहरी वनों के विकास हेतु किस भारतीय शहर को दो हज़ार बीस का tree city of the world के रूप में नामित किया गया है? तो आपको हैदराबाद को किया गया है। दुनिया का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य का निर्माण कहाँ पर किया गया? तो प्लेटिपस अभ्यारण्य का निर्माण किया गया है आपको ऑस्ट्रेलिया में किया गया है। यहाँ पे संरक्षणवादियों ने प्लेटिपस के प्रजनन और पुनर्वास के बढ़ावा देने के लिए दुनिया का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य का निर्माण करने की घोषणा किया है, जिसके अनुसार जलवायु परिवर्तन के कारण कई स्तनपानी क्या हो गए, यहाँ पे लुप्त हो गया, विलुप्त हो गया, या तो वो समाप्ति के कगार पे है, इसलिए इसको संरक्षण के लिए काम किया जा रहा है। भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क कहाँ खोला गया है? तो ये खोला गया आपको तेलंगाना में। कहाँ पे? तेलंगाना में, जो कि भारत का बात तेलंगाना की बात करें तो यहाँ पे जो है विधानसभा कितना है? एक सौ उन्नीस है। और यहाँ के मुख्यमंत्री क्या हैं? के चंद्रशेखर राव, जिनकी पार्टी का नाम क्या है? आपको राजनीतिक पार्टी है टी आर एस तेलंगाना राष्ट्र संघ, जिसका चुनाव चिन्ह क्या है? आपको कार है। ठीक है, सबसे लेटेस्ट जो है राज्य भी भारत का कौन है? तेलंगाना है, जिसकी गठन दो जून दो हज़ार चौदह को आंध्र प्रदेश से अलग करके एक राज्य के रूप में गठित किया जाता है। यहाँ द्विसदनीय सरकार है, तो यहाँ विधान परिषद भी है। विधान परिषद सीटों की संख्या कितना है? यहाँ पे चालीस है।
हाल ही में निम्न में से किस देश को डब्ल्यू को डब्ल्यू एच ओ द्वारा मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है? मलेरिया मुक्त अभी घोषित किया गया है, इसमें एक ही देश नहीं है, इसमें मलेरिया मुक्त आपको चीन को भी किया गया है, अल सल्वाडोर को भी किया गया है। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन के अनुसार आपको चीन भी हो जाएगा और अल सल्वाडोर भी हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या होगा, पाँच नंबर हो जाएगा। ठीक है, यही अल सल्वाडोर है। करेंट से बात करें तो आपको क्या है, बिटकॉइन को वैध मुद्रा घोषित करने वाला विश्व का पहला देश भी बन गया कौन, अल सल्वाडोर। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं तो इसकी स्थापना कब होती है, 1948 को। छोटा देश जो है सात अप्रैल, इसलिए सात अप्रैल को क्या मनाया जाता है, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। फिलीपींस निम्नलिखित में से किस फसल के अनुवांशिक रूप से संशोधित वाणिज्यिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? तो ये आपको चावल की गोल्डन राइस को जो है मान्यता देने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान भी कहाँ है, आपको फिलीपींस में है। बिहार बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में राज्य का विकासात्मक व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत है? ठीक है, ये प्रतिशत की बात कर रहा है तो प्रतिशत है आपको sixty seven point three seven प्रतिशत, ऑप्शन नंबर दो। बिहार बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 का वार्षिक स्कीम कुल बजट का अनुमान कितना लगाया गया है? तो ये लगाया गया है आपको, ये लगाया गया है इक्यावन दस सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख करोड़ रुपए। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार राज्य में 2020-21 में वर्तमान मूल्य पर प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद कितना प्रतिशत है? ठीक है, या प्रतिशत नहीं है, कितना टोटल वैल्यू पूछा जा रहा है, तो कितना है, तो एक पचास हजार पच पाँच सौ पचपन रुपये। जानवरों के लिए कोविड वैक्सीन कॉर्नीवैक को बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? ये बन गया है कौन? रूस। यानी कि चाहे हम जानवरों की बात करें या मनुष्य की बात करें या जो है पूरे वर्ल्ड में जो है कोविड वैक्सीन बनाने वाला की बात करें तो सबसे पहले जो है बनाया गया था किसके द्वारा? रूस के द्वारा बनाया गया था। वर्ष 2019 के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? ये पूछा जा रहा कब का? 2019 का इस कभी दिया गया किसको? रजनीकांत को। इसके बाद अभी तक किसी को फिर वापस नहीं दिया गया है। एक क्रम क्रमा था, इक्यावनवा था। पचासवां किसको मिला था? पचासवां पुरस्कार आपको अमिताभ बच्चन को दिया गया था। ठीक है, यही जो है आपको 2019 का रजनीकांत को कब दिया गया है? 2021 में दिया गया। इसके बाद अभी तक किसी को नहीं दिया गया है। दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्क ब्रिज भारत में कहाँ बनाया गया है? आर्क ब्रिज जो है आपको बनाया गया है जम्मू कश्मीर में, वो भी किस नदी पर बनाया गया है? तो आपको बनाया गया है चिनाब नदी पे। किस नदी पे? चिनाब नदी पे, जो कि सिंधु की सहायक नदी है। और कहाँ बनाया गया है? जम्मू कश्मीर में।
किसे 2021-22 के लिए नैसकॉम का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? नैसकॉम का चेयरमैन किसको बनाया गया है? आपको रेखा मेनन को। ठीक है, रेखा शर्मा कौन है? महिला आयोग की अध्यक्ष हैं। नीति आयोग के तीसरे SDG sustainable development growth India index 2020-21 में शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा रहा है? तो शीर्ष स्थान पर है आपको केरल और अंतिम स्थान पर कौन है? बिहार। छिहत्तरवें संयुक्त राष्ट्र महासभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इसकी अध्यक्षता किया गया था अब्दुल्ला शहीदी के द्वारा। ठीक है, अब्दुल्ला शहीदी के द्वारा कहाँ के हैं? आपको मालदीव के विदेश मंत्री हैं। ठीक है, मालदीव के विदेश मंत्री हैं। मार्क रूटे कौन है? तो आपको नीदरलैंड के प्रधानमंत्री हैं। अब बशर अल असद कौन है? तो बशर अल असद आपको सीरिया के राष्ट्रपति हैं। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार किस राज्य में वनावरण में सर्वाधिक वृद्धि हुआ है? सर्वाधिक वृद्धि की बात किया जा रहा है कि पहले कितना था, उसमें सबसे तेजी से या सबसे अधिक वृद्धि किस राज्य का हुआ है? तो हुआ है आपको आंध्र प्रदेश का। पिछले वर्ष की आपको किसका हुआ था? कर्नाटक का हुआ था। ये आपको रिपोर्ट जो है प्रत्येक कितने वर्ष पर? दो वर्ष पर जारी किया जाता है। ठीक है, जिसमें सर्वाधिक आपको वृद्धि हुआ है आंध्र प्रदेश में। इसके बाद दूसरे स्थान पर है तेलंगाना। सभी वयस्कों को टीका लगाने वाला भारत का पहला गांव कौन बन गया? देखिए मैंने चर्चा किया ही था और प्रश्न भी आ गया, ब्यांग गांव। ठीक है, बयान नहीं है, ब्यांग कर लीजिए इसको, ब्यांग गांव है जो कि कहाँ का है? आपको जम्मू कश्मीर का है। निम्न में से किसे विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? विश्व खाद्य पुरस्कार 2000 शकुंतला हरिकेश को दिया गया है। ठीक है, भारतीय मूल की वैश की वैश्विक पोषण विशेषज्ञ है शकुंतला हरिकेश, जिसको वर्ष 2021 का खाद्य पुरस्कार दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस ने वैश्विक तरलता को बढ़ावा देने में मदद करने के लिए कितने बिलियन डॉलर के विशेष आहरण अधिकार को आवंटन करने की मंजूरी दी है? तो ये दिया गया है 650। दुनिया भर में अफ्रीका डायस्पोरा के असाधारण योगदान को बढ़ावा देने और अफ्रीकी मूल के लोगों के खिलाफ सभी प्रकार के भेदभाव को खत्म करने के उद्देश्य से संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण के द्वारा निम्न में से किस तिथि को पहली बार अफ्रीका मूल के लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया गया है? ठीक है, तो ये कब मनाया गया है? तो इसका मनाया गया है 31 अगस्त को। कब? 31 अगस्त को मनाया गया है।
फीफा अंडर सेवेंटी महिला विश्व कप का आयोजन 2022 में किस देश में किया जाएगा? ठीक है, 2022 में इसका आयोजन होना है या किस देश में किया जाएगा? तो इसका आयोजन आपको भारत में किया जाना है। अंडर फीफा अंडर सेवेंटीन महिला विश्व कप 2022 में भारत में आयोजन किया जाएगा। ठीक है, इसको इसका आयोजन जो है 2021 में किया जाना था, लेकिन कोविड के कारण इसको स्थगित किया गया। बिहार सरकार ने कोरोना से अनाथ बच्चों के 18 साल की उम्र तक हर महीने कितने प्रतिशत या कित, कितने प्रतिशत में कितनी राशि देगी? तो बिहार सरकार ने जो है एक फैसला लिया है कि वैसे बच्चे जिनकी माता पिता जो है कोविड के कारण मर गए हैं, उनकी मृत्यु हो गई है, उनको जो है सहायता राशि दी जाएगी। उनको सहायता राशि कब तक दी जाएगी? आपको 18 वर्ष की जब तक उम्र नहीं हो जाता तब तक दी जाएगी। और प्रत्येक महीने कितना दिया जाएगा? तो एक हज़ार रुपये दी जाएगी। कोरोना काल के दौरान बिहार के किस शहर में गरीबों को भोजन उपलब्ध कराने हेतु कम्युनिटी किचन नामक पहल की शुरुआत किया गया? कम्युनिटी किचन की शुरुआत आपको किया गया था, पटना में किया गया था, जो कि जिस समय लॉकडाउन की हुआ था उस समय ये किया गया था। ये जो है बहुत ही बेहतरीन जो है संस्था ने काम किया। वैसे लोगों को जो आपको सड़कों पर रहते थे, जो ठेला गाड़ी चलाते हैं, जो अपने भोजन को डेली जो है क्या कर दिहाड़ी मजदूर के रूप में काम करते हैं, डेली कमाते हैं, डेली खाते हैं, उनके लिए ये जो है योजना बहुत ही कारगर साबित हुई थी। बिहार में कोरोना महामारी को हराने के लिए राज्य सरकार ने किस नाम से एक गतिशील टीकाकरण केंद्र को चलाने का निर्णय लिया था? तो जो है देखे होंगे जो है आपको बिहार में जो है उसी समय क्या था, जब बरसात के दिन आती है तो बिहार के आधा से ज़्यादा जो डिस्ट्रिक्ट क्या हो जाते हैं, बाढ़ से प्रभावित हो जाती हैं और जो है उनका संपर्क काफ़ी कट जाता है। तो उनको टीकाकरण करने के लिए जो है टीका एक्सप्रेस की शुरुआत किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद यहाँ पे दिया गया है, इन सभी अनुच्छेदों का अनुच्छेद को हम देखेंगे। अनुच्छेद 20 का एक, अनुच्छेद 20 जो है तीन भागों में बटा हुआ है, इसमें जो है अनुच्छेद 20 का आपको आर्टिकल 20 का, ठीक है, एक, आर्टिकल 20 का दो, आर्टिकल 20 का क्लॉज तीन, ठीक है, article clause one, clause two, clause third. तो यहाँ पे देखेंगे किसी भी आपराधिक विधि का भूतलक्षी प्रभाव नहीं रहेगा, ठीक है। ये कहता क्या है, इसमें चुनना क्या कौन सुम, कौन सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो इसमें देखना किसी भी अपराधी का विधि का आपराधिक विधि का भूतलक्षी प्रभाव नहीं रहेगा, ये सही है। भूतलक्षी यहाँ पे जो है आप लोग को जो है डाउट हो रहा हो कि भूतलक्षी है क्या, तो भूतलक्षी का मतलब क्या होता है, जैसे पढ़े होंगे आप लोग कि किसी भी व्यक्ति को किसी भी अपराध के लिए उसको सज़ा जो मिलती है उसी समय के जो है कानून के अनुसार मिलती है। जैसे कोई व्यक्ति अगर 2022 में कोई घटना कर देता है, किसी को मर्डर कर देता है, अगर उसके लिए 2022 में प्रावधान है कि पाँच साल की सज़ा होगी और उसको जो है सज़ा का प्रावधान कब हो, पाँच साल बाद उसको जजमेंट आता है दो हज़ार बाईस पाँच सत्ताईस में, तो अगर सत्ताईस में हो जाता है कि नहीं आपको कोई भी मर्डर किया है तो उसको पंद्रह साल की सज़ा है होगी, तो आपको उसको कौन सी सज़ा दी जाएगी, जिस समय 2022 में जो सज़ा उस समय जिस समय घटना किया था उस समय की। तो भूतलक्षी के मतलब होता वही कि पीछे की घटना, मीन्स जो समय वो कार्य किया था उसी समय के कानून के अनुसार उसको दी जाएगी। अनुच्छेद बीस का तो दोहरे दंड से मुक्ति, मीन्स एक कार्य के लिए एक अपराध के लिए एक से ज़्यादा बार उसको क्या कर अपराधी घोषित नहीं किया जाएगा, अपराधी जो है उसको दंड नहीं दिया जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर दो भी सही है। अनुच्छेद बीस क्या कहता है, किसी भी व्यक्ति को स्वयं के खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। ठीक है, किसी व्यक्ति को स्वयं के खिलाफ मीन्स कोई भी व्यक्ति को ज़बरदस्ती आप बाध्यकारी नहीं कर सकते हैं कि नहीं तुम बोलो कि हाँ हम मर्डर किए हैं, हम इस घटना को किए हैं, तो उसको बाध्य नहीं किया जा सकता, ये भी ऑप्शन सही है। अनुच्छेद बाईस का दो कहता है किसी भी गिरफ्तार व्यक्ति को यथाशीघ्र गिरफ्तारी का कारण बताना होगा। ठीक है, ऐसा नहीं है। ठीक है, बाईस में ऐसा नहीं कहा गया है, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, इकहत्तर का चार गलत है। सूची वन को सूची टू के साथ जो है मिलाना है, अनुच्छेद के है, यहाँ भी अनुच्छेद है। आर्टिकल सैंतालीस क्या कहता है, आर्टिकल सैंतालीस जो बिहार से काफ़ी चर्चा में है, क्योंकि आर्टिकल सैंतालीस क्या बताता है, बिहार में आपको शराबबंदी कानून के बारे में बताता है। अनुच्छेद इक्यावन क्या कहता है, आपको अनुच्छेद इक्यावन कहता है गुटनिरपेक्ष आंदोलन मीन्स अंतर्राष्ट्रीय शांति समझौता की बात करता है। अनुच्छेद बयालीस, ठीक है, अनुच्छेद बयालीस क्या, अनुच्छेद बयालीस मातृत्व लाभ अधिनियम के बारे में बताता है। अनुच्छेद चालीस क्या कहता है, आपको तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे पंचायती राज से संबंधित है। पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके किसके द्वारा लिया जाता है, तो पंचायत का चुनाव कराने के लिए जब विधानमंडल द्वारा किसी विधेयक को पास होने के बाद राज्यपाल के पास भेजा जाता है तो उसके पास चार विकल्प होते हैं। ठीक है, हो सकता है राज्यपाल अनुमति दे भी सकता है। ठीक है, यहाँ से जो है ऑप्शन क्वेश्चन को छूट गया है आपको, यहाँ बहत्तर के बाद यहाँ तिहत्तर आएगा। ठीक है, विधानमंडल के दोनों सदनों द्वारा बिल पास होने के बाद राज्यपाल के पास निम्न से कौन सा विकल्प है। ठीक है, विधानमंडल के दोनों सदनों यानी विधानमंडल देखते होंगे कि कहीं कहीं दो सदन भी होता है, कहीं भी एक सदन भी होता है। वर्तमान में बिहार में जो है, बिहार की बात करें पूरे भारत में छः ऐसे राज्य हैं जहाँ पे द्विसदनात्मक सरकार है, द्विसदनात्मक विधानमंडल है। जैसे आप बात करें तो उत्तर प्रदेश विधान परिषद निन्यानवे, आपको महाराष्ट्र हो गया सेवेंटी एट, बिहार हो गया 75, कर्नाटक 75, आंध्र प्रदेश 50 और तेलंगाना 40। ये जो सभी राज्यों में द्विसदनात्मक सरकार है। तो द्विसदनात्मक सरकार में क्या होती है, कोई भी बिल को लाया जाता है तो पहले उसको लोग आपको क्या उच्च सदन में भी ला सकते हैं, निम्न सदन में भी ला सकते हैं। तो दोनों सदन से पास होने के बाद पुनः कहाँ जाता है, राज्यपाल के पास जाता है। और राज्यपाल जो है के पास भेजा जाता है तो उसके पास कई सारे विकल्प होते हैं। वो अनुमति हो सकता है, अनुमति उसको दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता है, ठीक है, रोक भी सकता है उसको, बिल को पुनर्विचार के लिए वापस भेज भी सकता है या बिल को राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रख भी सकता है। तो ये सारे ऑप्शन उसके होते हैं। तो वह अपनी अनुमति दे भी सकता है, ये भी सही है कि वो दे सकता है। वह अपनी स्वीकृति को रोक सकता है, उसको अधिकार है। वह बिल को पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है, ये भी सही है। वह वह बिल को राष्ट्रपति के सुरक्षित रह सकता है, राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रह सकता है, क्योंकि राष्ट्रपति से निर्णय लेगा तभी ये चीज़ को कर पाएगा। वह बिल को, ठीक है, वह बिल को प्रधानमंत्री के लिए सुरक्षित रह सकता है। प्रधानमंत्री के लिए क्यों सुरक्षित रखेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें जो प्रधानमंत्री का कोई प्रतिनिधित्व नहीं होता है, उसका कोई यहाँ पे रोल नहीं होता है। लेमडक सत्र या पंगु सत्र का तात्पर्य क्या है, ठीक है, लेमडुक या पंडुक जो है सत्र का जो है क्या संबंध है, तो नई लोकसभा का गठन के पूर्व एवं वर्तमान लोकसभा का अंतिम सत्र। नई लोकसभा का गठन होने, जैसे नई चुनाव होता है तो नई लोकसभा का गठन होता है, तो उस गठन होने से पहले और पुरानी लोकसभा का क्या होता है, अंतिम कार्यकाल चलता है, तो इसी को कहा जाता है लेमडक सत्र या पंगु सत्र। निम्नलिखित में से असत्य कथन की पहचान करना है। शून्यकाल कब से कब होता है, ठीक है, तो शून्यकाल की बात करें तो 12 से 1 बजे के काल को क्या कहते हैं, 12 से 1 बजे के काल को शून्यकाल में रखा जाता है। प्रश्नकाल जो है कब से कब होता है, ठीक है, प्रश्नकाल 11 से 12 बजे, ये भी ठीक है। पहले प्रश्नकाल होता है 11 से 12, इसके बाद शून्यकाल होता है 12 से 1 बजे तक होता है। इसके बाद विद, विद, विधायी कार्य, ठीक है, विधायी कार्य, इसके बाद भोजनावकाश का, भोजनावकाश कब से होता है, भोजनावकाश होता है आपको 1 से 2 बजे तक, ठीक है, 1 से 2 बजे तक, ठीक है। जबकि विधा विधायी कार्य की बात करेंगे तो विधायी कार्य का भी इसका कार्य छः दो से छः बजे के बीच है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर 1 और 2 सही है केवल। राज्यसभा को अस्थायी सदन कहते हैं क्योंकि, क्यों कहा जाता है इसको, क्योंकि इसलिए कहा जाता है कि राज्यसभा को कभी भी विखंडित नहीं किया जाता, इसको उसको क्या कर सकता है, खंडित नहीं किया जाता, विखंडित नहीं किया जा सकता है, ठीक है, इसलिए इसको। भारत का संचित निधि से धन निर्गत करने का किसका नियंत्रण होता है, तो संचित निधि से धन नियंत्रित करने का अधिकार किसको होता है, संसद का। अब संसद जब कहते हैं तो संसद में सब आ जाता है, लोकसभा है या राज्यसभा है या यहाँ पे राष्ट्रपति है, प्रेसिडेंट है, ठीक है, सभी इसमें आ जाते हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है।
पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? ठीक है, पंचायत का चुनाव जो है कराया जाता है, यह निर्णय आपको राज्य सरकार लेता है कि कब उसका चुनाव कराना है कि नहीं कराना है। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जाता है? तो राष्ट्रपति पर महाभियोग जब भी लगेगा आपको संसद के किसी भी सदन में आप ला सकते हैं, लोकसभा में या राज्यसभा में। भारत के राष्ट्रपति ने जिस एकमात्र मामले में अपनी वीटो शक्ति का प्रयोग किया था वह कौन सा मामला था? ये वीटो शक्ति का प्रयोग आपको भारतीय डाक विधेयक पर किया गया था। कौन सा? डाकघर विधेयक पर किया गया था। इसके समय राष्ट्रपति कौन थे? ज्ञानी जैल सिंह यहाँ उस समय राष्ट्रपति थे। अभी इसका डेट की बात करें तो डेट कब था? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। जिसमें प्रधानमंत्री की बात करें तो प्रधानमंत्री कौन होगा? प्रधानमंत्री उन्नीस सौ छियासी में राजीव गांधी थे। निम्न में से कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ राज्यसभा सीटों की संख्या समान नहीं है? कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ राज्यसभा सीटों की संख्या समान नहीं है? तो यहाँ पे देखेंगे महा, ठीक है, आंध्र प्रदेश कितना है पहले देख लेंगे। ठीक है, आंध्र, ठीक है, महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में कितना है आपको? महाराष्ट्र में राज्यसभा सीटों की संख्या उन्नीस है। ठीक है, बिहार बंगाल में कितना है? यहाँ पे बिहार नहीं दिया गया है। आंध्र प्रदेश में कितना है? ग्यारह है। मध्य प्रदेश में कितना है? मध्य प्रदेश में भी ग्यारह है। गुजरात में कितना है? गुजरात में भी ग्यारह है। तो महाराष्ट्र में इसमें क्या है? विलोम है। केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में प्रभावी राजस्व घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? तो इसमें जो है आपको 2.6 प्रतिशत। उपयोगिता से अभिप्राय है, उपयोगिता से क्या अभिप्राय है? तो उपयोगिता से जो है आपको आवश्यकता में संतुष्ट करने की शक्ति को क्या कहा जाता है? उपभोक्ता कहा जाता है। तो आपको इसका क्या हो जाएगा? तीन नंबर। मिलान करना है कि कौन सी जो है आपको इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से बनाया गया है। तो भिलाई कहाँ है? भिलाई छत्तीसगढ़ में है। रावल किला कहाँ है? उड़ीसा में है। ठीक है, तो रावल किला किससे तो बना गया था? किसके सहयोग से? जर्मनी के। बोकारो किसके बनाया था? दुर्गापुर किसके बना था? भिलाई जो है कौन किसके सहयोग से बना था? रूस के सहयोग से बनेगा। बोकारो किसके बना था? बोकारो भी रूस के सहयोग से। दुर्गापुर किसके? ब्रिटेन के सहयोग से। भारतीय कृषि जोत के ढांचा के संदर्भ में कौन सा सत्य कथन है? ठीक है, सीमांत किसान जोत एक हेक्टेयर से कम। ठीक है, एक हेक्टेयर से कम वाले किसान को क्या कहा जाता है? सीमांत श्रेणी में रखा जाता है। दूसरा है छोटी जोत, एक हेक्टेयर से दो हेक्टेयर के बीच को छोटी जोत में रखा जाता है।
ठीक है, और बड़ी जोत पाँच हेक्टेयर से अधिक वाले को आपको किसमें रखा जाता है? ठीक है, तो यहाँ पे सीमा सीमांत वाला जो है, सीमांत जोत एक हेक्टेयर से कम और छोटी जोत आपको एक से दो हेक्टेयर, ठीक है, छोटी जोत जो है आपको, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। छोटी जोत कितना? एक से दो हेक्टेयर के बीच को जो है छोटी आपको हेक्टेयर में छोटी जोत के अंतर्गत रखा जाता है। निम्नलिखित में से किसके द्वारा पीपुल्स प्लान्स का प्रतिपादन किया गया है? पीपुल्स प्लान का प्रतिपादन आपको एम एन राय के द्वारा किया गया था, जो कि कब किया गया था? 1945 ईस्वी में किया गया था। वर्ष 2020-21 में भारत के किस राज्य में मक्का का सर्वाधिक उत्पादन हुआ? 2020-21 में सर्वाधिक मक्का उत्पादित करने वाला राज्य कौन सा बन गया है? तो आपको बन गया है एक कर्नाटक बन गया है। दूसरे स्थान पर कौन था? मध्य प्रदेश था। तीसरे स्थान पर आपको था तेलंगाना। सन उन्नीस सौ चौवालीस में गांधीवादी योजना किसके द्वारा लाया गया था? तो गांधीवादी योजना के प्रतिपादक थे आपको श्री मन्नारायण। मध्याह्न भोजन योजना की शुरुआत कब किया गया, किसके लिए किया गया था, किस पंचवर्षीय योजना में किया गया था? तो आपको किया गया था आठवीं पंचवर्षीय योजना में किया गया था। ठीक है, इसको डेट पूछा जाता है तो डेट की था आपको पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था। और किस राज्य से किया गया था? तो आपको तमिलनाडु से इसका शुरुआत किया गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग को लघु संसद भी कहा जाता है? लघु संसद के नाम से किसको जानते हैं? महासभा को जाना जाता है। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई सार्थक योजना किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? तो सार्थक योजना की शुरुआत जो है किस मंत्रालय के द्वारा किया गया है? तो एक किया गया है आपको शिक्षा मंत्रालय के द्वारा किया गया है। शिक्षा मंत्री अभी कौन है? तो अभी धर्मेंद्र प्रधान है। जनगणना 2011 के अनुसार भारत का दशकीय वृद्धि दर कितना प्रतिशत है? दशकीय वृद्धि दर जो है आपको कितना प्रतिशत है? तो सेवनटीन पॉइंट सेवन प्रतिशत। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या किस राज्य में है? तो सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला राज्य है आपको हिमाचल प्रदेश। यहाँ में सर्वाधिक आपको 90 प्रतिशत तक, नब्बे प्रतिशत तक लोग कहाँ रहते हैं? ग्रामीण क्षेत्रों में, घरों में रहते हैं। निम्न में से किस एक के उत्पादन में भारत विश्व में अग्रणी है? अंडा, मांस, मछली, दूध। तो, तो आपको दूध में जो है उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान किस देश का है? तो भारत का है। निम्न में से कौन सा एक राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है? तो राजकोषीय नीति की हम बात करते हैं तो इसमें ब्याज दर को शामिल नहीं करते हैं। आरोग्य धारा 2.0 का संबंध प्रमुख रूप से किस में प्रमुख रूप से केंद्र सरकार द्वारा योजना शुरू किया गया है? इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसमें आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना से यह संबंधित है।
केंद्रीय बजट 2022-23 में कितने मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क स्थापित करने की घोषणा किया गया है? तो टोटल चार मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क आपको भारत सरकार के द्वारा स्थापित करने की घोषणा की गई है। केंद्रीय बजट 2022-23 में कितनी राशि के परिव्यय से रेजिंग एंड एक्सेलेटिक एम आई फॉर्मेशंस को शुरू करने की योजना बनाई गई है? इसमें टो, टोटल राशि किया गया है छः हज़ार करोड़ रुपए। वर्ष 2022-23 में पूंजीगत व्यय जीडीपी का कितना प्रतिशत होने का अनुमान है? तो यह है आपको 2.9 प्रतिशत। जिप्सम और प्लास्टर ऑफ पेरिस में पानी के अणुओं की संख्या का अंतर क्या होता है? इसका जो है सूत्र क्या होता है? सी ए एस ओ फोर एक टू एच टू ओ, ठीक है, ये क्या हो गया आपको जिप्सम हो गया, ठीक है। और C A S O four half H two O हो जाएगा तो कौन हो जाएगा? प्लास्टर ऑफ पेरिस हो जाएगा। जिप्सम से ही क्या बनता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। इसमें दोनों का अनुपात जो है कितना हो जाएगा आपको, अनुपात हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, इसमें टू एच टू ओ है, वन एच टू ओ है, ठीक है, तो थ्री अनुपात टू, ऑप्शन के अनुसार क्या हो जाएगा चार नंबर। निम्नलिखित में से कौन सा रेडियो एक्टिव नहीं है? रेडियो एक्टिव धातु इसमें से कौन नहीं है? तो जिरकोनियम आपको रेडियो एक्टिव तत्व के अंतर्गत नहीं आता है। कौन सुमेलित नहीं है? सिरका में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल होता है। संतरा में, सिरका में एसिटिक अम्ल हो गया, संतरा में साइट्रिक अम्ल हो गया, इमली में टार्ट्रिक अम्ल हो गया, और ऑक्जेलिक अम्ल किसमें? टमाटर में हो गया, ठीक है, टमाटर हो गया, या आपको पालक के पत्ती सब जो है ऑक्जेलिक अम्ल, तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया पाँच। साबुन का सूत्र क्या है? साबुन का रासायनिक सूत्र पूछा जा रहा है जो कि क्या है, तो इसका साबुन का रासायनिक सूत्र होता है आपको सी सत्रह H thirty five C W N A. नाभिक की त्रिज्या है, नाभिक की त्रिज्या क्या होती है? तो इसकी द्रव्यमान संख्या के घनमूल के समानुपाती होती है, ठीक है, ऑप्शन के अनुसार तीन, इसकी द्रव्यमान संख्या के घनमूल के समानुपाती होती है। निम्नलिखित में से कौन सी मूल भौतिक राशि है? कौन सी इसमें से मूल भौतिक राशि है? तो इसमें हम देखेंगे कि मूल भौतिक राशि में जो है कौन कौन आता है, तो आपको इसमें आ जाएगा द्रव्यमान का किलोग्राम, ठीक है, तापमान का कि तापमान क्या होता है इसका केल्विन, ठीक है, विद्युत धारा का एम्पियर, ये दोनों जो है किसमें आ जाएगा मूल राशि में, तो ऑप्शन नंबर चार। शुद्ध द्रवों के मिश्रण को उनके क्वथनांक के अधिक अंतर के आधार पर अलग करने की विधि क्या कहलाती है? इनकी जो विधि होती है किस विधि के द्वारा किया जाता है? तो आपको आसवन विधि के द्वारा किया जाता है।
एंटीजन को कौन नष्ट करता है? एंटीजन जो हमारे बॉडी में पाया जाता है, इस एंटीजन को किसके द्वारा नष्ट किया जाता है? तो एंटीबॉडी के द्वारा इसको नष्ट किया जाता है। निम्नलिखित में से किसके निर्माण से में फिनॉल तथा फॉर्मल्डिहाइड का उत्पाद का प्रयोग किया जाता है? तो बेकेलाइट के उत्पादन में बेकेलाइट का निर्माण किससे होता है? फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड से। अल्ट्रासोनिक ध्वनि किस आवृत्ति के अनुरूप ध्वनि है? अल्ट्रासोनिक ध्वनि का जो आवृत्ति क्या होती है? तो आपको तीस हज़ार हर्ट्ज के पास होती है। क्या होती है? तीस हज़ार हर्ट्ज, जिसको इंफ्रासोनिक साउंड कहा जाता है। पुस्तक फिलोसफी जूलॉजिक किसने लिखा है? तो ये पुस्तक है आपको लैमार्क की। सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? सिगरेट लाइटर में जो है किसका प्रयोग किया जाता है? सिगरेट लाइटर में होता है आपको ब्यूटेन, जो कि ऑप्शन में नहीं है। हाइपरमेट्रोपिया के मामले में कौन सा कथन जो है आपको पहचान करना है? तो हाइड्रोमेट्रोपिया क्या होता है? हाइड्रोमेट्रो, ये दो होता है, मेट्रोपिया, हाइड्रोमेट्रोपिया। हाइड्रोमेट्रोपिया मतलब क्या होता है? दूरदृष्टि दोष। किसी निकट वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के कहाँ बनता है? पीछे चला जाता है, पीछे बनता है। किसी पिंड पर बल द्वारा किया गया कार्य धनात्मक होगा यदि पिंड क्या होगा? ठीक है, लागू बल की दिशा में अगर चलेगा, उसी डायरेक्शन में चलता है तो वो अब क्या होगा? धनात्मक होता है। निम्नलिखित में से कौन सी वास्तविक रूप से मछली है? इनमें से कौन सा वास्तविक रूप से मछली है? तो समुद्री घोड़ा क्या आता है? समुद्री घोड़ा जो है किसमें आता है? मत्स्य वर्ग में आता है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार सही है। आपको यहाँ मिलान करना है। लिथियम का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो बैटरी के जो है ऊपर आयन में बना रहता है। सोडियम का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? रक्त रक्त में पानी की मात्रा को नियंत्रित करने के लिए रक्त में पानी की मात्रा का सोडियम का प्रयोग करते हैं। पोटेशियम का प्रयोग कहाँ करते हैं? तंत्रिका वो का तंत्रिका आवेगों के स्थानांतरण करने के लिए। और सीजियम का प्रयोग आपको परमाणु घड़ियों में किया जाता है। निम्न भौतिक राशियों पर विचार करें, विद्युत धारा, कार्य, घनत्व, तापमान। ठीक है, इसमें भौतिक राशियों का जो है आपको करना है। विद्युत धारा का क्या होता है? एम्पियर, तापमान केल्विन का ताप तापमान, ठीक है, कार्य का ऊर्जा का जो है जूल होता है। इसमें से देखना है कि भौतिक राशि कौन सी है। ठीक है, तो इसमें भौतिक राशि सभी तो जो है क्या है, भौतिक राशि ही है, क्योंकि सबका हम जो मेजरमेंट कर सकते हैं, सभी जो है भौतिक राशि के अंतर्गत आती है। भौतिक राशि किसको कहते हैं? वैसी भौतिक राशि जिसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होता, उसे अदिश कहा जाता है। ठीक है, इसलिए यहाँ पे पूछा रहा है कि अदिश राशि इनमें से कौन है।
दोहरा निषेचन किसकी अनूठी विशेषता है? दोहरा निषेचन किसमें होता है? तो एंजियोस्पर्म में। एंजियोस्पर्म में क्या होता है? डबल फर्टिलाइजेशन की क्रिया इसमें होती है। निम्नलिखित में से कौन सी घटना प्रकाश संश्लेषण में नहीं होता है? प्रकाश संश्लेषण में कौन सी घटना नहीं होती है? तो आपको कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्साइड में ऑक्सीकरण, कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकरण की घटना कहाँ से होगी? नहीं होती है इस प्रकार की घटना यहाँ पे। जंपिंग जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जंपिंग जीन का सिद्धांत दिया था आपको बारबरा मैक्लिंटॉक के द्वारा दिया गया था। लाइसोसोम जिन्हें आत्महत्या की थैली कहा जाता है, इसको किस अंग द्वारा निर्मित किया जाता है? ठीक है, किसके द्वारा निर्मित किया जाता है? तो किया जाता है आपको गोल्जी बॉडी के द्वारा किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन मानव आहार नाल में में भागों का सही क्रम है? ठीक है, कौन जो भागों का सही क्रम है? तो यहाँ पे हम देखेंगे चार नंबर मुंह, इसके बाद क्या होता है ग्रसनी, इसके बाद पेट, इसके बाद छोटी आंत, लास्ट में कहाँ चला जाता है? बड़ी आंत में। मानव शरीर में पाए जाने वाले तत्वों का सही क्रम है। मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है आपको ऑक्सीजन, जो कि कितना 65 प्रतिशत होता है। इसके बाद होता है कार्बन 18 प्रतिशत तक होता है, हाइड्रोजन 10 प्रतिशत होता है, नाइट्रोजन 3 प्रतिशत तक होता है और कैल्शियम 1.4 लगभग डेढ़ प्रतिशत के आसपास होता है। निम्नलिखित में से कौन पादपों में जनन अवस्थाओं का सही क्रम है? जनन अवस्थाओं का सही क्रम इसमें जो है युग्मज होता है पहले, फिर युग्मक होता है पहले, युग्मनज होता है, फिर भ्रूण होता है, फिर अंकुर होता है। निम्नलिखित में से कौन प्रोटीन नहीं है? इसमें हीमेटिन क्या होता है? हीमेटिन जो है प्रोटीन नहीं है। मायोसिन, मायोसिन और एक्टिन संश्लेषण दोनों क्या होता है? प्रोटीन होता है जो मांसपेशियों में मौजूद रहता है। स्तनधारी में निषेचन कहाँ होता है? जितने भी स्तनधारी होते हैं, मत्स्य वर्ग होते हैं, आपको मैमल्स वर्ग होते हैं, उनमें कहाँ होता है? तो इनमें होता है आपको फैलोपियन ट्यूब में होता है। प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? तो प्लाज्मा झिल्ली आपको किसकी बनी होती है? इसमें प्लाज्मा झिल्ली प्रोटीन और लिपिड की बनी होती है। इसमें प्रोटीन भी है, लिपिड भी है, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। पीत पिंड कहाँ पाई जाने वाली कोशिकाओं का संहिता है? ठीक है, तो ये पाया जाता है, पीत पिंड पाया जाता है आपको अंडाशय में, जो कि अंडाशय कहाँ पर होता है? आपको स्त्रियों में यानी कि फीमेल में पाया जाता है। एंट हिस्टामाइन और स्टेरॉयड के प्रयोग से शीघ्र राहत मिलती है। ये जो है किस बीमारी में मिलती है? तो आपको जब एलर्जी की एलर्जी जैसी बीमारी होती है तो इसके माध्यम से आपको क्या होती है, वहाँ पे राहत मिलती है, आपको मदद मिलती है। मनुष्य में आनुवंशिक विकारों का पता लगाने के लिए निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? ठीक है, आनुवंशिक विकार के पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो आपको एक पीसीआर तकनीक का प्रयोग किया जाता है। गोबी किस प्रकार का मरुस्थल है? गोबी कहाँ पे स्थित है? आपको मंगोलिया में स्थित है। और यह किस प्रकार का मरुस्थल का उदाहरण है? तो आपको शीतोष्ण कटिबंधीय, ठीक है, शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल का उदाहरण है। इनमें से कौन सा मिलान गलत है? राज बंदरगाह देखना है। दीनदयाल उपाध्याय आपको कांडला बंदरगाह का नाम कर दिया, एनोर बंदरगाह, ठीक है, तूतीकोरिन जो है और नहावा सेवा। इनमें से देखना क्या पूछ रहा है, कौन सा मिलान गलत है? ठीक है, इसमें देखना एनोर कहाँ है? एनोर जो है आपको ये आंध्र प्रदेश में नहीं है। ठीक है, तूतीकोरिन कहाँ है? तूतीकोरिन आपको राजस्थान नहीं, तूतीकोरिन कहाँ है? तमिलनाडु में है। नहावा सेवा महाराष्ट्र में है। इसमें ऑप्शन गलत कौन हो गया? दो नंबर और तीन नंबर, दो और तीन गलत हो जाएगा। निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? किशनगंज। और सबसे कम वाला कौन जिला है? औरंगाबाद। कौन सा है? औरंगाबाद सबसे कम वर्षा वाला जिला है। निम्नलिखित में से कौन सा देश खाड़ी देशों में शामिल नहीं है? तो खाड़ी देश इसमें से कौन नहीं है? तो यमन खाड़ी देशों के अंतर्गत नहीं आता है। पृथ्वी सूर्य के परितः अपनी कक्षा में लगभग किस गति का चक्कर लगाती है? ठीक है, किस गति का चक्कर लगाती है? तो ये आपको प्रतिदिन एक डिग्री घूमती है, प्रतिदिन एक डिग्री घूमती है, इसलिए जो 360 डिग्री घूमने में इसको 360 दिन लगभग एक वर्ष का समय लग जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा वह कारक नहीं है जो किसी क्षेत्र की जलवायु को नियंत्रित करता है? कौन सा जो है कारक जो है क्या करता है, जलवायु को नियंत्रण नहीं करने का काम करता है? तो ये करता है औसत वर्षा, औसत वर्षा पे ये डिपेंड नहीं रहता है। एशिया महादेश का सबसे बड़ा द्वीप निम्नलिखित में से कौन सा है? एशिया महाद्वीप के सबसे बड़ा देश कौन है? बोर्नियो, जो कि कहाँ पे है? आपको इंडोनेशिया में स्थित है। भारत में पहली बार सूती वस्त्र मिल कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत में पहली बार जो है सूती मिस्त्र जो कब किया गया था? तो आपको 1818 में किया गया था। कहाँ पे? कलकत्ता किया गया था। और आधुनिक रूप से कब किया गया? अठारह सौ चौवन में। ये 1818 वाला जो क्या था असफल रह गया था। अठारह सौ चौवन में फिर कहाँ किया गया? बम्बई में किया गया। और कौन किसके द्वारा? एन डाबर कंपनी के द्वारा जो है किया गया था। नीलगिरी पहाड़ी का विस्तार किन राज्यों में है? नीलगिरी जो है मुख्य रूप से दक्षिण भारत तमिलनाडु के क्षेत्र में है। इसका विस्तार आपको कई राज्यों में, तमिलनाडु में है, कर्नाटक में है और केरल में है। वर्तमान में तांबा उत्पादन में कौन सा राज्य देश में अग्रणी है? तांबा सर्वाधिक उत्पादन कर रहा कौन सा राज्य? मध्य प्रदेश राज्य।
ठीक है, यहाँ से मैथ आ गया आपको। देव ने बीस दिनों में edu teria का प्रोजेक्ट पूरा किया। अजीत उसी कार्य को पूरा करने के लिए कितने दिन लगा यदि वह देव से पच्चीस प्रतिशत सुख, ठीक है, यह जो है हंड्रेड प्रतिशत है, यह कितना है एक सौ पच्चीस प्रतिशत है। यह हंड्रेड प्रतिशत है तो कितना दिन ले रहा है बीस दिन, ये आपको वन ट्वेंटी फाइव प्रतिशत है। ठीक है, तो बीस गुने हंड्रेड बटा में कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस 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 से पाँच से काटने पाँच चौका बीस, तो पाँच चौका, ठीक है, चार चौका कितना हो जाएगा, चार चौका सोलह, यानी टोटल कितना दिन हो गया सोलह दिन। ठीक है, यहाँ पे इतना स्पेस नहीं है इसलिए जो है आपको मैथ को उतना ढंग से नहीं बता रहा है। अगले हो सकता है अगले जो है आपको वीडियो में आपका इसका सोल्यूशन एक अच्छे तरीके से आपको दे दें। ठीक है, बयालीस का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। तैंतालीस का रीजनिंग है। ठीक है, तैंतालीस का देखेंगे क्या है पाँच, ठीक है, इसको क्या करेंगे गुना करेंगे इसको पाँच गुने वन इक्वल टू पाँच, उसी तरह से फिर फाइव गुने डेढ़, फाइव को डेढ़ से करेंगे गुना वन पॉइंट फाइव से साढ़े सात, फिर उसको साढ़े सात को करेंगे दो से पंद्रह, पंद्रह को करेंगे ढाई से साढ़े सैंतीस, इसी तरह से क्रम में जाएंगे आपको हो जाएगा कितना, आपको एक सौ तैंतालीस का हो जाएगा आपको तीन नंबर। तीन और दो सौ के बीच सात द्वारा विभाजित होने वाली प्राकृतिक संख्याओं का प्राकृतिक संख्याओं की संख्या कितनी है, तीन और कितना, तीन और दो सौ के बीच है, तीन से और दो सौ के बीच है। ठीक है, तो दो सौ को क्या करेंगे सात से पहले डिवाइड करेंगे, सात से कितना बार में आ जाएगा सात, सात दूना चौदह, छः जीरो सात सात आठ छप्पन, यानी कि टोटल कितना हो गया ट्वेंटी एट। पैंतालीस हो, ठीक है, पैंतालीस को क्या करना है उसको मल्टीप्लाई करना है, इसका सही उत्तर हो जाएगा तो आपको पॉइंट जीरो जीरो एट। कौन सा सबसे बड़ा है, इसमें जो है सबसे बड़ा की पहचान करना है तो आपको हो जाएगा दो नंबर। इसका लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे तो लघुत्तम समापवर्तक कितना होगा fourteen point four. Forty eight की बात करें तो इसका ऑप्शन हो जाएगा नॉन ऑफ this. ठीक है, क्योंकि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या पड़े हम लोग रूट थ्री बाई फोर गुने भुजा स्क्वायर। ठीक है, तो रूट थ्री बाई फोर गुने कितना सिक्स रूट थ्री का होल स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, इसको कट काटेंगे जो तो आपको हो जाएगा सत्ताईस रूट थ्री, जो कि आपको ऑप्शन नहीं है। फोर्टी नाइन का हो जाएगा आपको तीन नंबर।
लास्ट प्रश्न है, लास्ट प्रश्न का हो जाएगा आपको सिक्सटी डिग्री एक नंबर, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको डेढ़ सौ प्रश्नों को आप लोग कम से कम समय में कराने का कोशिश किया और इस टोटल डेढ़ सौ प्रश्नों के माध्यम से मैंने ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किया कि कम से कम समय में अगर इसका डिस्कशन सही मायने में किया जाए तो आपको Bpsc का जो प्रश्न पत्र होता है डेढ़ सौ क्वेश्चन का पाँच ऑप्शन के साथ, तो इसको कम से कम तीन घंटा, कम से कम तीन घंटा आपको समय देंगे तो आप जो है बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको इसको डिस्कशन करेंगे। लेकिन उतना संभव नहीं है कि यहाँ पर आपको छोटे से जो है आपको माध्यम से इतना जो है समय तक आप भी उतने बड़े वीडियो को नहीं देख पाइएगा, इसलिए आपको कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा देने के चीज़ों को कोशिश किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। अगर हमारे आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। साथ साथ हमारे चैनल पर क्या किया जा रहा है, आपको बिहार दरोगा चौबीस अप्रैल को जो मेंस की परीक्षा है उस परीक्षा के लिए आपको free of cost practice set चलाया जा रहा है, जिसमें आप जुड़ सकते हैं। अगर परीक्षा देने वाले हैं चौबीस अप्रैल को तो, तो आप जुड़िए हमारे साथ और रैंक को भी आप जानें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए इतना ही, ओके बाय।